नमस्ते दोस्तों, सोचो कि आपके पास एक ऐसा indicator हो जो आपको बताए कि वो कौन से stocks हैं जिनमें प्रोफेशनल पैसा डाल रहे हैं या उस स्टॉक से पैसा निकाल रहे हैं। इट मीन्स उन stocks के बारे में आपको पता चले जिन्हें आप बाय कर सकते हो जिसमें प्रोफेशनल ने बाय किया है, या फिर उन्हें इग्नोर कर सकते हो जैसे उन्होंने इग्नोर किया है। एक स्टॉक को अगर आप सही टाइम पर बाय और सही टाइम पर एग्जिट करते हो तो आप प्रॉफिटेबल बन सकते हो। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक indicator के बारे में जिसका आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने नाम सुना होगा, बट इसे अच्छे से यूज करने बहुत कम लोगों को आता होगा। तो अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आप समझ जाओगे कि स्टॉक सिलेक्शन कैसे करना है, और इसकी हेल्प से आपको ये भी पता चलेगा कि इंडेक्स में आपको कब लॉन्ग जाना है और कब शॉर्ट जाना है। दोस्तों एक जरूरी बात, एक छोटा सा पॉज करो और एक बड़ा वाला लाइक बटन दबा दो, और हाँ शेयर करना मत भूलना क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग। और यूट्यूब ने एक बहुत बढ़िया कमेंट बॉक्स भी दिया है, वहां जरा कुछ लिख दो, जैसे फीडबैक्स, सजेशंस या बस एक हाई भी चलेगा। और एंड में सब्सक्राइब जरूर करना, वरना हमारे फ्यूचर ऑसम वीडियो को मिस करोगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो ये जो indicator है ये आपको सेंसिबुल के अंदर मिलेगा। तो आपको क्या करना है, सेंसिबुल ओपन कर लेना है। आप अगर Zerodha, Upstox, एंजल वन या फिर फायर से कस्टमर हो तो आपको सेंसिबुल ऐसे फ्री है, ठीक है। तो आपको ये ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ऐसा कुछ देखेगा ये। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे एनालाइज आएगा, एनालाइज पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे। टूल्स टू प्रिडिक्ट डायरेक्शन, उसके लिए ऑप्शन चेन है, ओपन इंटरेस्ट है, मल्टी स्ट्राइक हुआ है, ये सब है, ठीक है। फाइंड ग्रेट ट्रेड्स, ये जो सेक्शन है इसमें आपको ध्यान देना है। ये स्क्रीनर है, वहां पे स्क्रीनर पे क्लिक करोगे आप तो आपको कुछ ऐसा दिखेगा। तो ये सारे stocks दिखेंगे आपको और निफ्टी और बैंक निफ्टी भी दिखेगा इसमें। तो इसमें आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे टेबल और हिट मैप होगा, तो आपको टेबल को हटा करके हिट मैप कर लेना है ओपन। उसके बाद आपको ये stocks ऐसे कुछ दिखेंगे। कुछ stocks होंगे जो आपको ग्रीन में दिखेंगे, जो पूरी तरह से ग्रीन होंगे। जो कुछ stocks होंगे वो ऑलिव दिखेंगे आपको, ऑलिव कलर के। उसके बाद धीरे धीरे क्या होगा, इनका ऑरेंज हो जाएगा कलर। उसके बाद ये ऑरेंज कलर में हो जाएंगे फुल्ली, उसके बाद ये रेड हो जाएंगे। अब मैं आपको समझाता हूं कि ये कलर्स ऐसे क्यों हैं। अगर कोई स्टॉक पूरा डार्क ग्रीन है, मतलब ये पूरी तरह से बुलिश है ये। उसके बाद आप देखोगे ये पॉलीकैब पूरी तरह से रेड में है। इसका मतलब क्या है, अगर आप सेल करना चाहते हो तो सेलिंग के लिए सबसे बेस्ट स्टॉक होगा पॉलीकैब, उसके बाद होगा हिंडपेट। तो ये आप देख रहे होगे यहाँ परसेंटेज चेंज है। परसेंटेज चेंज का मतलब क्या होता है कि जिसका परसेंटेज चेंज सेलिंग के साइड ज्यादा होगा वो ऊपर वाले में दिखाएगा ऐसे, इसमें जिसका परसेंटेज चेंज बाइंग में सबसे ज्यादा होगा वो ऐसे दिखाएगा इस वाले में। ये जो आईवी है, आईवी का मतलब होता है इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी, मतलब वॉलेटिलिटी कितना है उस स्टॉक में। तो ये सब चीजें मैंने बता दी है आपको। तो वीडियो के लास्ट तक आपको समझ में आ जाएगा कि आपको स्टॉक कैसे चूज करना है। मैं इधर दिखेंगे आप कोई stocks अगर चेक करना, जैसे निफ्टी मैं चेक करता हूँ तो निफ्टी यहाँ पे चेक किया, उसके बाद देखो तीनों इंडेक्स मेरे को दिखने लगे, निफ्टी, बैंक निफ्टी और फिर निफ्टी। ये जो है येलोइश दिखा रहा है निफ्टी, मतलब क्या है इसका मतलब है कि ये बुलिश नहीं है और नहीं ज्यादा बियरिश है, मतलब न्यूट्रल है।
बैंक निफ्टी ज़्यादा बियरिश है निफ्टी से और फिन निफ्टी भी ज़्यादा बियरिश है निफ्टी से। इसका मतलब है कि अभी आपको अगर बाइंग साइड जाना है तो बाइंग के लिए बेस्ट होगा निफ्टी, सेलिंग के लिए बेस्ट होगा बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी। अब यहाँ पे एक सेक्टर ऑप्शन है, सेक्टर में निफ्टी फिफ्टी करोगे, इंडेक्स करोगे तो ये सारे आ जाएंगे। सबसे इंटरेस्टिंग बात यहाँ पे देखो, आपको एक्सपायरी भी पता चलेगी, मतलब आप शॉर्ट टर्म के लिए देख रहे हो या लॉन्ग टर्म के लिए। मतलब अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए देख रहे हो तो अभी का एक्सपायरी लोगे पाँच दिन के लिए। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए देख रहे हो कि आपको लगता है एक महीने तक मैं वो स्टॉक ले सकता हूँ, रख सकता हूँ, तो आप जनवरी थर्टी थ्री का कर सकते हो। तो ये भी आपको बताता है। यहाँ पर आपको लिक्विड ओनली दिखेगा तो आपको इसे ऑन ही रखना है, ऑटोमेटिक ऑन रहेगा, आपको इसको बाद में भी ऑन रखना है। क्यों? क्योंकि ये आपको लिक्विड stocks बताएंगे, मतलब जो stocks अच्छे हैं बाइंग के लिए या सेलिंग के लिए वो बताएंगे आपको। वॉल्यूम स्पाइक मतलब किस stocks में वॉल्यूम ज़्यादा है उसके हिसाब से ये आपको indicator बताएगा कौन से stocks में वॉल्यूम बेटर है। और अगर मान लो किसी stocks का कोई इवेंट आने वाला है आगे, तो ये बताएगा कि इवेंट कौन से stocks का आने वाला है। अभी देखो कोई stocks का इवेंट नहीं आने वाला है। अब यहाँ पे देखो सबसे बेस्ट चीज़ क्या है कि ओ आई एक्शन, मतलब आपको ओपन इंटरेस्ट जो बड़े प्लेयर्स हैं वो किस stocks में बुलिश हैं, बियरिश हैं, या फिर किस stocks में शॉर्ट कवरिंग हो रहा है या लॉन्ग अनवाइंडिंग हो रहा है, ये आपको बताएगा ये चार चीज़ें। ठीक है, तो ये चीज़ों को कैसे यूज करना मैं बताता हूँ आपको। देखो जैसे आपको लगता है कि मार्केट ऊपर जाएगा, आपको अगले दस दिन के लिए पंद्रह दिन के लिए कोई स्टॉक चूज करना है, तो आप यहाँ पे क्या करोगे, आप लॉन्ग बिल्डअप पे क्लिक करोगे। लॉन्ग बिल्डअप क्या बताएगा आपको कि आगे के लिए जो प्लेयर्स हैं, जो बड़े प्लेयर्स हैं, वो लॉन्ग किस में जा रहे हैं, कौन से stocks में लॉन्ग जा रहे हैं, मतलब लॉन्ग बिल्ड हो रहा है। ठीक है, तो वो है G A I L GAIL, Wipro, National Aluminium, D L F and P E L. ये पांच stocks में लॉन्ग जा रहे हैं। ये पांच stocks बाई के लिए सबसे बेस्ट है अगर आप स्विंग ट्रेड करना चाहते हो तो। ब्रिटानिया भी कर सकते हो आप, लेकिन ये चार बेस्ट हैं। अब आप क्या करोगे, लॉन्ग बिल्डअप हटा दोगे। अब आप करोगे शॉर्ट कवर। शॉर्ट कवर मतलब अगर आप Intraday में trading करते हो तो आपके लिए वो बेस्ट stocks कौन से होंगे। ये ज़्यादा ग्रीन में है, ये भी ग्रीन में है। मारुति और टाटा स्टील आपके लिए सबसे बेस्ट होंगे, ठीक है, क्योंकि ये दो stocks हैं, इनमें हो चुका है जितना होना था, ठीक है, लेकिन ये दोनों stocks अभी होने वाले हैं आगे चल के। मतलब मारुति और टाटा स्टील के लिए आप रुक सकते हैं, इसमें अभी शॉर्ट कवरिंग हो रहा होगा और आप शॉर्ट कवरिंग के लिए वेट भी कर सकते हैं कि आगे भी होगा। तो शॉर्ट कवरिंग में आपको यही पता चलेगा कि कौन-कौन से stocks में शॉर्ट कवरिंग हो रहा है, मतलब मार्केट ऊपर जा रहा है बहुत तेजी से। आपने सुना होगा निफ्टी में शॉर्ट कवरिंग हो रहा है, बैंक निफ्टी में शॉर्ट कवरिंग हो रहा है, मतलब शॉर्ट जो है वो कवर हो रहा है, मतलब जो शॉर्ट करके बैठे हुए हैं वो हट रहे हैं, एग्जिट कर रहे हैं। और शॉर्ट जब हटेंगे तो मार्केट क्या होगा, बहुत तेजी से ऊपर जाएगा। यहाँ पे है लॉन्ग अनवाइंडिंग। लॉन्ग अनवाइंडिंग का मतलब होता है कि जो लॉन्ग्स हैं जो लॉन्ग करके बैठे हुए हैं वो एग्जिट कर रहे हैं, वो हट रहे हैं, तो उसको कहते हैं लॉन्ग अनवाइंडिंग। तो लॉन्ग अनवाइंडिंग पे आप क्लिक करोगे जैसे ही आप देखो यहाँ पे बैंक निफ्टी दिखेगा आप, मतलब अभी बैंक निफ्टी लॉन्ग के लिए एक अच्छा इंडेक्स नहीं है, आप इसमें लॉन्ग नहीं कर सकते हो क्योंकि लॉन्ग अनवाइंडिंग हो रहा है, मतलब बड़े प्लेयर्स जो हैं वो एग्जिट कर रहे हैं बैंक निफ्टी से। और ये भी मैं बता दूं कि ये चेंज होते रहते हैं। अगर मंडे को मार्केट ओपन होता है तो आप यहाँ पे देखोगे कि ये कुछ चेंजेज भी होंगे, मतलब जिस हिसाब से ओआई बढ़ेगा, जिस हिसाब से बड़े प्लेयर्स एंट्री करेंगे या एग्जिट करेंगे तो ये ग्रीन, ऑरेंज या रेड भी हो सकता है। तो उस हिसाब से आपको ट्रेड लेना है। आगे चल के मैं बताऊंगा कि आपको ट्रेड कैसे लेना है। अभी मैं बता रहा हूँ आपको कि ये सब चीज़ें क्या हैं, ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है आपको जानने के लिए, ठीक है। उसके बाद क्या है, लॉन्ग अनवाइंड आप हटाओगे, उसके बाद शॉर्ट बिल्डअप, मतलब कौन-कौन से स्टॉक हैं जिसमें शॉर्ट्स आ रहे हैं, मतलब जो ट्रेडर्स हैं वो शॉर्ट कर रहे हैं उस स्टॉक को, तो वो है आईआरसीटीसी। तो ये चार चीज़ें बहुत ज़रूरी है, ये चीज़ें आप याद रखना। अब मैं बताता हूँ आपको ट्रेड कैसे लेना है। मान लो आप चाहते हो कि आपको स्विंग ट्रेड करना है, मतलब 10 से 15 दिन के लिए आपको ट्रेड करना है, ठीक है। तो आपको क्या चूज करना है, आपको चूज करना है लॉन्ग बिल्डअप। लॉन्ग बिल्डअप पे क्लिक करोगे आपको ये stocks बता देगा कि कौन-कौन से stocks अगले 10 दिन के लिए, 15 दिन के लिए बेस्ट है। तो आप गेल ले सकते हो लॉन्ग बिल्डअप में, विप्रो ले सकते हो, नेशनल एल्युमिनियम ले सकते हो, डीएलएफ ले सकते हो, पीईएल ले सकते हो, ब्रिटानिया ले सकते हो, जीएमएफ इंफ्रा ले सकते हो, जीएल ले सकते हो, मतलब जी एंटरटेनमेंट ले सकते हो और इन्फोसिस ले सकते हो। यहाँ जितने भी स्टॉक दिखा रहे हैं लॉन्ग बिल्डअप में ये आप ले सकते हो। अगर आप मान लो Intraday में ट्रेडिंग करना चाहते हो, ठीक है, बाइंग के साइड, तब आपको क्या करना है, आपको शॉर्ट कवर पे क्लिक करना है। आप शॉर्ट कवर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे stocks या इंडेक्स बता देगा कि आपको किस किस stocks में बाइंग के साइड शॉर्ट कवरिंग हो रहा है, तो आपको उसी stocks को बाय करना है। जैसे यहाँ परसिस्टेंट हो गया, हिंद कॉपर हो गया, मारुति हो गया और टाटा स्टील हो गया। ये चारों stocks को आप बाय कर सकते हो Intraday के लिए। अब यहाँ पे लॉन्ग अनवाइंड में क्लिक करोगे तो आपको वो stocks बता देगा जिसमें आपको एग्जिट हो जाना है लॉन्ग से, मतलब आप जिसमें लॉन्ग में हो उससे एग्जिट हो जाना है या फिर आपको लॉन्ग के साइड नहीं जाना है उन stocks में। और अगर आप Intraday में सेलिंग के साइड जाना चाहते हो तो आप क्या करोगे, आप शॉर्ट बिल्डअप में क्लिक करोगे तो वो stocks बताएगा यहाँ पर जिसमें आप शॉर्ट कर सकते हो, जिसमें आप सेल कर सकते हो किसी स्टॉक को। यहाँ पर है आईआरसीटीसी। ये चारों चीज़ आप समझ गए होंगे कि आपको इन सब चीज़ों का यूज कैसे करना है। और ये एक बहुत बढ़िया indicator है जिसकी मदद से आप पता लगा सकते हो कि कौन-कौन से stocks वैसे हैं जो लॉन्ग बिल्डअप में हैं, जो शॉर्ट कवरिंग में है, जो लॉन्ग अनवाइंडिंग में है और जो शॉर्ट बिल्डअप में है। और ये जो indicator है ये आपको बताएगा कि वो कौन से stocks हैं जिनमें जो प्रोफेशनल हैं वो बाय कर रहे हैं और सेल कर रहे हैं। और प्रोफेशनल जब बाय और सेल करता है तो क्या होता है, ओआई जो होता है ओपन इंटरेस्ट, वो बहुत तेज़ी से बढ़ता है और घटता है, ठीक है। तो आपको ये समझना होगा। तो उसके हिसाब से ही वो कैलकुलेट करके आपको ये stocks बताते हैं। आपको सारे stocks को चूज नहीं करना है। अगर आप लॉन्ग में जाना चाहते हो तो आपको लॉन्ग बिल्डअप पे क्लिक करना है और उससे पता करना है कि कौन कौन से stocks में मुझे लॉन्ग जाना है। शॉर्ट कवरिंग के लिए मैंने बता ही दिया कि आपको क्या करना है। और यहाँ पे आपको ये याद रखना है कि आपको कौन सा एक्सपायरी लेना है। अगर आप चाहते हो कि अगले 10 दिन के लिए, 15 दिन के लिए, 30 दिन के लिए मुझे कोई स्टॉक लेना है तो आपको क्या करना है, अगले मंथ का आपको एक्सपायरी लेना है, जनवरी का। तो ये आप समझ गए होंगे कि आपको ये indicator कैसे यूज करना है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you so much guys.